हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टुमा यूटिब चानल अबाउट सिविल इंजिनियरिंग तो आज का अपना टॉफिक है ग्रेट सब कॉंक्रीट आज हम जानेंगे कॉंक्रीट के कौन से कौन से डिफरंट ग्रेट होते हैं और उनकी क्या मिक्स रेशु होते हैं मतलब आज हम इसम हीं मिक्स रेशुज कैसे रहते हैं और ठर्ड़ नंबर पर हमें उसकी कॉंप्रेशिू अपैं कॉंप्रेशिव जानेंगे क्या होति हैं उसकी कॉंप्रेशिव फ्रेंट का अज का ने ह हुआ सब्なबर करते हैं आज का टोफिक idea's of concrete concrete के different think first आम जालेंगे उसके कौन से कौन से good चरेटे फस्त देकोगे लीजिए मैं आपको कॉलम्न अदिता हो यह क्या है फस्त आम जालेंगे concrete के गुरेट हिस के फस्त गरेते कॉन कौन से रहते हैं है फस्त जो टो ड्रेट रता है वह रताय म5 से दुद्वात होती है इसकी फर्स्ट रता है एंफाइव सेकंड रता है एंफ सेवन पॉइंट फाइव थर्ड जो रता है यह रता है एंफेन फॉर्थ है एंफिप्टीन फिप्त है इसे जयदा बहुत है एंफुइंटी और शिक्स इसे ग्रेटी वियुक्त है यह जू ब्रेंड नयुद्वा मि और है ऐस्सेंतल और हम किता रहते हैं M20 और PCC के लिए M10 और M15 हम यूज़ करते हैं 30 के उपर के Mixed Design हम कि हम इसे यूज़ करते है Mixed Design के हिसाब से Second column हम बनाते है Mixed Ratio मतलब उसका हम Ratio कैसे लेते है Mixed Ratio हम यह देखते हैं सेकंड है अपना Mixed Ratio हम Mixed Ratio क्या कि रहेते है उसके रिशो रिशो का मतलब आप समझे फर्स्ट जो आएंगा वो सिमेंट सैंड और आग्रिकेट सिमेंट सैंड आग्रिकेट यह इसके रिशो रहेंगे मतलब यहां 5 के लिए क्या रिशो आएंगा यहां 1 इस्टू 5 इस्टू 10 मतलब एक सिमेंट का एस मतलब एक मतलब आप समय लिए में एक्जांपल जेता हूं आपको एक गंबिला सिमेंट और एक पाच गंबिले सैंड और दस गंबिले अग्रिकेट फाइन अग्रिकेट कोर्स ओ और एम 7.5 के लिए 1 इस्टू 4 इस्टू 8 इसी तरह हम यहन यहम 10 के लिए 1 इस्टू 3 इस्टू 6 और एम 15 के लिए 1 इस्टू 2 इस्टू 4 और एम 20 के लिए 1 इस्टू 1.5 मतलब देड गंबिला सैंड और तीन हमिले आईग्रिकेट इस तरह से एम 25 के लिए 1 इस टू 1 इस टू 2 यह क्या है इसके मिक्स रिश्रू आप यह ध्यान रुकिए सिमेंट सैंड आईग्रिकेट मैं लिख कर दिया आपको सिमेंट सैंड आईग्रिकेट अब देखते नेक्स्ट यूज अपनी मैं जासे पहल में हम देखें यहीं का धु मैं इसकी कमपरेशिन स्ट्रेंद रहें इसकीломपरोस्ट्राइब निकाल थे जो इसकीडीट पींग्रेटि और मिक्स को मैं मने। कि मिक्स होता और यह क्या है फायू इसकीं पोल्च स्ट्रेंथ वी इसकी यही पर लिखे कि आपको कहीं जाने की दर्वत नहीं है अब देखे यलाज द्रेंद केलीले है उन स्ट्रेंदि क्या है इसकी इसकां प्रेश बेस्ट से एक तैन्स प्रवार तीफ इसकी compressive strength और यह जैसे और यह 7.5 इसकी भी 7.5 नुटन पर एम स्क्वेर एम 10 की हो गई 10 नुटन पर एम स्क्वेर म 15 की हो गई 15 नुटन पर एम स्क्वेर एम 20 के लिए 20 नुटन पर एम स्क्वेर और एम 25 के लिए 25 नुटन पर एम स्क्वेर यह जो compressive strength रहेंगी आपकी बदली जाएंगी मतलब आप M25, M30, M40, M65 ऐसे जो grades रहते हैं मतलब यह बड़े-बड़े structure के लिए होते हैं तो इनके लिए जो grade compressive strength रहेंगी वह सेमी रहेंगी 35 के होंगी 35 नुटन पर M2 यह क्या होंगी उसकी compressive strength तो यह था आज की वीडियो का main purpose आपको बताने के लिए मैंने जो आपको पढ़ा है वो बहुत ही important और basic है यह आपको आना ही चाहिए जो इसमें से सवाल बनते हैं कौनसा कौनसा grade कहा पर यूद करना चाहिए यह सारी बाते इस वीडियो लेक्चर में discuss हो चुके तो आज का topic आपको अच्छा लगाँगा और इसके बारे में कुछ पता चलाँगा और important लगाँगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे और दोस्तों के साशियर कर दीजे ठ कर दोस्तों कि अे घरई में पिरलीивать करें इस जीडियोत link यचियए